देखिए, हमारे ग्लेशियल लैंडफॉर्म्स तो अब खत्म हो चुके हैं। अब हम लोग यहाँ पे पहुंच गए हैं ओशनिक लैंडफॉर्म्स पे। यहाँ पे बात करेंगे वेव्स और करंट्स के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे दो बेसिक फीचर्स मैं आपको बहुत ढंग से समझाने वाला हूँ और इसको मैं कहीं ना कहीं इंडिया के ईस्ट कोस्ट से और इंडिया के वेस्ट कोस्ट से जोड़ूंगा। इंडिया के ईस्ट कोस्ट और वेस्ट कोस्ट से मैं इसलिए जोड़ रहा हूँ ताकि मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ चीज़ों को समझा पाऊँ। वैसे ये जो लैंडफॉर्म्स मैं आपको समझाने वाला हूँ वो पूरी दुनिया में इसी प्रकार से मिलते हैं। कोस्टल लैंडफॉर्म्स की अगर आप बात करोगे तो जो कोस्टल प्रोसेस होते हैं बहुत डायनेमिक होते हैं। दो प्रकार के आपको कोस्ट मिलते हैं, एक इमर्जिंग कोस्ट मिलते हैं, एक सबमर्जिंग कोस्ट मिलते हैं। सबमर्ज्ड कोस्ट या इमर्ज्ड कोस्ट, क्या फर्क है इन दोनों में अभी थोड़ी देर में आता है। कोस्टल प्रोसेस बहुत डायनेमिक होते हैं। क्यों डायनेमिक होते हैं? क्योंकि आप देख रहे हो कि वेव्स लगातार हिट कर रही होती हैं हमारे कोस्ट को। जो करंट्स हैं, ओशनिक करंट्स हैं, वो लगातार चल रहे हैं हमारे लैंड मास के आसपास। ओशनिक करंट्स की बात की जाए तो बहुत प्रकार के ओशनिक करंट्स चलते हैं। आप इस पर्टिकुलर फिगर को देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि कितने प्रकार के ओशनिक करंट्स चलते हैं भाई। North Atlantic drift current, Gulf Stream, Canary current, North Equatorial current, फिर Benguela current, Brazil current, Mozambique current, Agulhas current, ठीक है, equatorial counter current, Oyashio, Kuroshio, Alaska, California, कितने प्रकार के करंट्स चल रहे हैं, ग्रीनलैंड, नॉर्वेजियन। और ये जो करंट्स है ना, ये ओवरऑल पानी की मिक्सिंग बड़े खतरनाक तरीके से कर रहे हैं। तो ये जो करंट्स हैं, ये आप कह सकते हो कि ग्लोबल फिनोमिना है। वैसे वेव्स भी ग्लोबल फिनोमिना है, बट ये करंट्स अलग अलग ओशंस के पानी को आपस में जोड़ देते हैं। वहीं पे अगर हम वेव्स को देखते हैं तो वेव्स नॉर्मल अगर हमको एक लोकल फिनोमिना की तरह दिखती है, बट है वो ग्लोबल फिनोमिना। आप किसी भी कोस्ट पे चले जाओ, बहुत शांत से शांत कोस्ट भी होगा, थोड़ी बहुत वेव्स तो आपको वहां पे भी नजर आ जाएंगे। अब हमको समझना ये पड़ेगा कि ये वेव्स और ये करंट्स बनते क्यों हैं। देखिए, वेव्स का बनने का जो एक खास वजह है, हर प्रकार की एनर्जी जो आपको हमारे अर्थ में नजर आती है उसका जो मूल स्रोत है वो है सनलाइट। अब मैं आपको बहुत बेसिक बता रहा हूं, वैसे तो इसके अंदर की थ्योरी बहुत बड़ी है, लेकिन बहुत बेसिक आपको डेफिनेशन दे रहा हूं कि वेव्स बनती कैसे। तो देखिए, सनलाइट पड़ी, सनलाइट से कहीं ना कहीं एटमॉस्फेयर गर्म हुआ, हवा गर्म हुई, हवा गर्म हुई तो ऊपर से सनलाइट पड़ रही है, नीचे हवा गर्म होकर ऊपर राइज कर रही है। यहाँ पे लो प्रेशर बना, लो प्रेशर के चलते ठंडी हवा यहाँ पे भरने के लिए आ रही है, ये हवा बहती हुई आ रही है। नीचे अगर पानी है तो ये बहती हुई हवा पानी की सरफेस पे धक्का मारेगी, पानी की सरफेस के साथ फ्रिक्शन करेगी, इसके चलते ये पानी थोड़ा बहुत उठेगा। लेकिन उसके साथ साथ इस फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से जो कि हवा पानी की सरफेस पे कर रही है, कुछ एनर्जी पानी के वाटर्स में स्टोर हो जाएगी और इस एनर्जी के चलते जो पानी का वाटर है ये अपनी जगह पे चर्न करने लगेगा और वेव्स के फॉर्म पे हमको कहीं ना कहीं ओवरऑल हमारे कोस्ट पे नजर आएगा। वैसे तो वेव्स आपका हर जगह दिखती हैं, समझ गए आप बात को। तो मेन वजह वेव्स की क्या है? सनलाइट है। सनलाइट अपनी ताकत को विंड में ट्रांसफर करते हैं, विंड अपनी ताकत को वेव्स में, पानी में ट्रांसफर करते हैं, और पानी क्या करता है कि अपने आप में चर्न करता रहता है, पार्टिकल्स को रोटेट करता है और वो हमको वेव्स की फॉर्म में कोस्टल इलाकों में नजर आते हैं। तो वेव्स का बहुत बेसिक वजह बताई कि वेव्स बनते कैसे। वहीं पर अगर हम बोले कि ओशन करंट्स कैसे बनते हैं, कौन से ओशन करंट्स, जो कि मैं आपको यहां पे दिखा रहा हूं, तो इनके बनने की तीन वजहें बेसिक हैं। एक तो हो गई भाई आपकी ग्रेविटी।
एक वजह है इसकी ग्रेविटी। अब आप बोलोगे किसकी ग्रेविटी, तो भाई मून की ग्रेविटी, सन की ग्रेविटी। उसके बाद दूसरी वजह है अर्थ का रोटेशन। अर्थ के रोटेशन की वजह से एक फोर्स पैदा होता है, कोरियालिस फोर्स। ये कोरियालिस फोर्स केवल हवा को अफेक्ट नहीं करता है, ये इन ओशन करंट्स को भी अफेक्ट करता है। और उसके साथ साथ एक और चीज होती है जिसका नाम होता है आपका सनलाइट। वो सनलाइट कहीं ना कहीं वेव्स भी कॉज करती है और वो सनलाइट कहीं ना कहीं इन करंट्स को भी पावर देती है। तो ये तीन वजह हैं, सनलाइट, अर्थ रोटेशन और उसके साथ साथ आपका ग्रेविटी। इन तीन वजहों से ये जो ओशन करंट्स हैं अपनी पूरी की पूरी ताकत पा रहे हैं। अब इन तीन वजहों को बिल्कुल डिटेल में मैं यहाँ पे समझाने वाला नहीं हूँ, मैंने आपको बस एक बेसिक बताया है। कभी इसके लिए अगर मुझे समझाना पड़ेगा तो एक अलग ही वीडियो बनानी पड़ेगी कि कैसे वेव्स और करंट्स को पावर मिलती है। ये एक्चुअली यहाँ पे टॉपिक नहीं है, एक हल्का सा मैंने आपको इंस्ट्रक्शन, ये एक इंट्रोडक्शन टाइप का दे दिया। तो वापस आ जाते हैं, जो कोस्टल प्रोसेस होते हैं बहुत डायनेमिक होते हैं, बहुत डिस्ट्रक्टिव होते हैं। लगातार करंट बह रहे हैं और लगातार वेव्स बह रही हैं, और ये करंट और ये वेव्स अपना अपना काम करके कुछ इरोजनल और डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स बना रहे हैं। अब आप देखोगे कि some of the changes along the coast take place very fast. At one place there can be erosion in one season and deposition in another. मतलब कोस्टल इलाकों में कभी-कभी चेंजेस बहुत तेज होते हैं, कभी-कभी चेंजेस बहुत धीमे होते हैं। तो जहां पे वेव्स थोड़ी धीमी होगी, जहां पे वेव्स उतनी डिस्ट्रक्टिव नहीं है और साथ-साथ वहां पे जो रॉक है वो बहुत हार्ड है, वहां पे चेंजेस बहुत लंबे समय में होंगे। लेकिन आप देखो कि एकदम से सुनामी आ गई और उस सुनामी ने बहुत फोर्स से बहुत सारा पानी एक जगह पे डंप अप कर दिया, बड़े-बड़े मटेरियल्स डंप अप कर दिए, तो लैंडफॉर्म एकदम से बदल गया। तो बेसिकली ये जो ओशनिक इरोजन होता है, ये जो कोस्टल इरोजन होता है, इसमें चीजें या तो एकदम से बहुत तेजी से बदल जाएंगी या फिर हो सकता है कि धीमे धीमे बदलें, डिपेंड करेगा कि सिचुएशन कैसी बन रही है। हार्ड वर्क बहुत जल्दी इरोड नहीं होती है और अगर पानी वेव की स्ट्रेंथ कुछ जगहों पे कम है तो हार्ड वर्क और धीमे इरोड होगी। अब क्या होता है कि जब वेव्स ब्रेक करती हैं, वेव्स ब्रेक मतलब वेव चलती हुई आ रही है और कोस्ट पे हिट करती है, तो कोस्ट पे हिट करी तो वेव ब्रेक कर गई, तो उसके चलते पानी का प्रेशर पड़ा जमीन पर, शोर पे। अब आप समझिए, चाहे इमर्जिंग कोस्ट हो चाहे सबमर्जिंग कोस्ट हो, जब वो कोस्ट को मार रही है वेव तो उस कोस्ट से थोड़े सेडिमेंट्स निकल के वापस पानी में जा रहे हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि वेव्स रिकरिंग है, ऑसिलेशन की तरह आ रही हैं जा रही हैं, आ रही हैं जा रही हैं। क्यों? क्योंकि पानी के पार्टिकल्स के अंदर एक एनर्जी है, वो एनर्जी विंड से आई है उनके पास, तो वही एनर्जी चर्न कर करके वेव्स को आ रही है वापस जा रही है, आ रही है वापस जा रही है। उसके चलते सेडिमेंट्स भी हमारे शोर से टूट के अंदर जा रहे हैं, फिर वापस आ रहे हैं, टूट के अंदर जा रहे हैं, फिर वापस जा रहे हैं। ओवरऑल ओशनिक सर्कुलेशन जो हुआ है सेडिमेंट्स का, उससे भी सेडिमेंट्स आ रहे हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे कि समुंदर के अंदर भी चर्निंग होती है सेडिमेंट्स की, क्योंकि जो पानी है ये ऑन द मूव है, तो ऑन द मूव के चलते इसके साथ जो सेडिमेंट्स हैं वो भी ऑन द मूव है। तो ये जो वेव्स आके हमारे कोस्ट पे टक्कर मारती हैं, इसके चलते हमारे कोस्ट बदलते हैं।
और अगर यही स्टॉर्म वेव्स हो, सुनामी वेव्स, सुनामी वेव्स सबसे खतरनाक होती हैं, स्टॉर्म वेव्स सुनामी वेव्स से थोड़ी कम खतरनाक होती है, बट नॉर्मल वेव्स से ज़्यादा खतरनाक होती है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि जो मछलियां पकड़ने लोग जाते हैं, जो आसपास के कोस्ट गार्ड घूमते रहते हैं, वो स्टॉर्म वेव्स की वार्निंग को बहुत सीरियसली लेते हैं, क्योंकि स्टॉर्म वेव्स अच्छा खासा जान माल को नुकसान कर देती है। कोई बोट लेके अंदर गया है तो फंस गया तो वापस आना मुश्किल हो जाता है। तो ये जो स्टॉर्म वेव्स और सुनामी वेव्स होती हैं, ये बहुत तेजी से जल्दी चेंजेस करते हैं। नॉर्मल ब्रेकिंग वेव से ये बहुत ज़्यादा डेंजरस होती है। सुनामी का तो नाम आपने खैर सुना ही होगा। ओके, जैसे जैसे एनवायरनमेंट बदलता है वैसे वैसे intensity of the breaking wave भी यहाँ पे बदलती है। यहाँ पे क्वेश्चन है कि do you know about the generating forces of waves and current, इसके बारे में मैंने आपको काफी कुछ बताया है। ओके, अभी मैंने आपको इंट्रोडक्शन बताया, इससे पहले मैंने एनवायरनमेंट की वीडियो में भी डिस्कस किया और इससे पहले वाले NCERT की वीडियोस में भी डिस्कस किया है, अगर आप रेगुलरली देखते हुए आ रहे हो तो। और यहाँ पे भी बताया। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया, कर दीजिए। दोस्तों ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। मेरे चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहां पे आपको अलग-अलग टॉपिक्स की जो भी वीडियोस हैं वो प्लेलिस्ट वाइज सेग्रीगेटेड मिल जाएंगी। लक्ष्मीकांत की पॉलिटी पूरी कंप्लीट हो चुकी है, स्पेक्ट्रम मॉडर्न हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कंप्लीट हो चुका है, रमेश सिंह इकोनॉमिक्स चल रही है, सतीश चंद्रा की मीडियल हिस्ट्री चल रही है। आप अपने रिव्यूज भी दे सकते हैं और अच्छा लगे तो चैनल पे ज्वाइन बटन दबा के हेल्प भी कर सकते हैं। Telegram group ज्वाइन कर लीजिए। Telegram group ज्वाइन करने से आपको लेक्चर्स की नोटिफिकेशन समय समय पे मिलते रहेंगे। जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के आर्टिकल्स मैं अपडेट करता हूँ वो भी आपको Telegram group पे मिलते रहेंगे। फिर क्या बोला जा रहा है कि भाई वेव्स के एक्शन के बस पे मतलब पे तो डिपेंड करता है कोस्टल लैंडफॉर्म। कोस्टल लैंडफॉर्म इस बात पे भी डिपेंड करता है कि भाई लैंड का और सी फ्लोर का कॉन्फ़िगरेशन कैसा है, क्या कोस्ट एडवांसिंग है, इमर्जिंग है, यानी क्या कोस्ट सी की तरफ आ रहा है या फिर सी कोस्ट की तरफ आ रहा है, यानी कि कोस्ट रिट्रीटिंग है, सबमर्जिंग है। अब समझिए बात को, जब समुंदर डोमिनेंट हो जाता है तब कोस्ट रिट्रीटिंग हो जाता है, सबमर्जिंग हो जाता है, तब समुंदर कहीं ना कहीं कोस्ट को तोड़ता रहेगा। लेकिन जब कोस्ट डोमिनेंट है तब समुंदर बैकफुट पे चला गया, मतलब अब जो कोस्ट है वो समुंदर के अंदर बढ़ रहा है। और इसके बेस्ट एग्जाम्पल है हमारे देश का वेस्टर्न कोस्ट और हमारे देश का ईस्टर्न कोस्ट। अभी उसको भी थोड़ी देर में गूगल अर्थ के थ्रू मैं आपको समझाता हूं, समझिए बात को। एक होता है high rocky coast submerged coast, दूसरा होता है low smooth and gently sloping sedimentary coast, emerged coast. जो हाई रॉकी कोस्ट होता है ना वो हाईली इंडेंटेड होता है, और आप देखोगे कि जो आपका इमर्जिंग कोस्ट होता है, जो sedimentary कोस्ट होता है, जैसे कि हमारे बीचेस हो गए, वो आपका इमर्जिंग कोस्ट होता है, वो बहुत स्मूथ होता है। अब ये इंडेंटेड और स्मूथ का मतलब क्या है, पहले तो आप एक फिगर देखिए कि हमारा ये जो High Rocky कोस्ट है ये कैसा दिखता है और ये जो हमारा इमर्जिंग कोस्ट है ये कैसा दिखता है, sedimentary वाला। तो एक बार के लिए फिगर पे पहुँचते हैं। ये मैंने बहुत सारे, ये आपको एक बीच दिख रहा है। What is this? This is basically an emerging coast. इस बीच की जो आपको लाइन दिखेगी ना वो काफी स्मूथ दिखेगी। ओके, कभी-कभी ऐसा होगा कि जो हमारी रिवर्स हैं वो रिवर्स आके यहाँ पे डेल्टा बनाएँगी तो थोड़ा बहुत बीच में कटिंग वटिंग हो जाएगी, लेकिन नॉर्मल अगर आप देखोगे तो जो इमर्जिंग कोस्ट होते हैं जहाँ पे जो इस तरीके के सैंड और बीचेस नजर आते हैं, वहाँ पे ये जो हमारा कोस्ट है वो समुंदर के अंदर जा रहा है, समुंदर रिट्रीट कर रहा है, हमारा कोस्ट आगे बढ़ रहा है, इमर्ज कर रहा है। लेकिन एक चीज होती है High Rocky को, High Rocky कोस्ट, उसको देखने के लिए एक फिगर मैंने आपके लिए यहां निकाल रखा है, ये देखिए, this is basically High Rocky coast, जिसको आप बोल सकते हो सबमर्ज्ड कोस्ट। यहाँ पे आपको बीच नहीं नजर आ रहा है, हालाँकि ऐसा नहीं कि High Rocky कोस्ट में कभी बीच बनेंगे ही नहीं, बीच बनते हैं, वो कब बनते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन ये High Rocky कोस्ट नजर आ रहा है। वो धूम मूवी देखी ना, एंड में जब आपका ये अभिषेक बच्चन पकड़ने पहुँच जाता है जॉन अब्राहिम को, तो डायलॉग मारता है चोर हो पकड़ लूँगा। जॉन अब्राहिम बोलता है कि नहीं मैंने बोला था नहीं पकड़ पाओगे। जॉन अब्राहिम अपनी बाइक उड़ाते हुए बिल्कुल समुद्र में चले जाते हैं। तो वो जो बाइक उड़ाते हैं जिसके ऊपर से, वो आपका High Rocky कोस्ट है। देखिए जैसे ही कोस्ट यहाँ पे खत्म हुआ, नीचे आपको समुंदर नजर आ रहा है, मतलब किसी भी प्रकार का कोई बीच नहीं है, चट्टाने एकदम खड़ी हुई हैं। हमारा जो वेस्टर्न कोस्ट है ना कुछ हद तक ऐसा ही है, समझ गए। और जो हमारा ईस्टर्न कोस्ट है वो कुछ हद तक ऐसा है। तो हमारा जो ईस्टर्न कोस्ट है जहाँ पे गोदावरी, कावेरी इस प्रकार की नदियाँ जाके अपना डेल्टा बनाती हैं, वो ऐसा है। और जो हमारा वेस्टर्न कोस्ट है जहाँ पे नर्मदा, तापी और जो वेस्टर्न घाट है वो कुछ आपको ऐसा दिखेगा। अब हमारे कोस्टों की अगर मैंने बात कर दी तो एक बार मैं आपको गूगल अर्थ पे अपना भारत देश दिखाता हूँ। ये आपको हमारा भारत देश नजर आ रहा है। अब इसमें अगर हम अपने वेस्ट कोस्ट को और ईस्ट कोस्ट को एनालाइज करें तो आपको हमारा वेस्ट कोस्ट बहुत डिसेक्टेड, बहुत इंडेंटेड, और ईस्टर्न कोस्ट बिल्कुल डिसेक्टेड, बिल्कुल इंडेंटेड नहीं, बिल्कुल स्मूथ आपको नजर आएगा। मैं आपको यहाँ पे इसको जूम इन करके दिखाता हूं। मैं अपने वेस्ट कोस्ट पे जूम इन कर रहा हूं। ओके, यहाँ पे मैंने वेस्ट कोस्ट पे जूम इन कर लिया। अब जरा आप इस वेस्ट कोस्ट को देखिए। ओके, राइट फ्रॉम गुजरात हम लोग यहाँ पे शुरू कर रहे हैं, थोड़ा और कर लेते हैं। ये जो वेस्ट कोस्ट है ना, ये आपको काफी टूटा हुआ नजर आएगा। ये देखिए कितना खुरदुरा खुरदुरा नजर आ रहा है, बिल्कुल खुरदुरा खुरदुरा नजर आ रहा है आपको अपना वेस्ट कोस्ट। ये खुरदुरा खुरदुरा कैसे है अभी आपको तब पता चलेगा जब आप ईस्ट कोस्ट को देखोगे। बिल्कुल डिसेक्टेड, बिल्कुल इंडेंटेड, बिल्कुल कटा सटा। चूँकि जो पूरा का पूरा हमारा वेस्ट कोस्ट है ना, वो कुछ इस प्रकार का है, ठीक है ना। यहाँ पे highlydissected रॉक्स है, बीच काफी कम नजर आएँगे आपको। वेस्टर्न घाट से नदियाँ निकलती हैं, वेस्टर्न घाट्स के भी वेस्ट से नदियाँ निकलती हैं और वो इस प्रकार की टोपोलॉजी से जाके नीचे गिर जाती हैं, तो वो ज्यादा सेडिमेंट्स वहाँ पे डिपॉजिट कर नहीं पाती हैं। वेस्टर्न घाट्स में जो चट्टाने हैं वो वैसे भी हार्ड रॉक्स हैं और हार्ड रॉक्स में ज्यादा इरोजन होता नहीं है, तो डेल्टा वगैरह हमारे वेस्टर्न कोस्ट पे बनते नहीं है।
अब इसी गूगल अर्थ में हम लोग चलते हैं अपने ईस्टर्न कोस्ट पे। जब आप हमारे ईस्टर्न कोस्ट पे देखोगे बिल्कुल मक्खन जैसा आपको नजर आएगा ईस्टर्न कोस्ट, देखिए क्या स्मूथ है। यहाँ पे आपको वो डिसेक्टेडनेस नहीं दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे इमर्ज्ड कोस्ट बन रहा है। हमारा जो लैंड फॉर्म है, हमारा जो नदियां हैं, हमारे कोस्ट को इमर्ज बना रही है। तो हमारा वेस्टर्न कोस्ट बहुत डिसेक्टेड है, हमारा ईस्टर्न कोस्ट उतना डिसेक्टेड नहीं है। हमारा ईस्टर्न कोस्ट इमर्जिंग कोस्ट है, नदियां अंदर जाके अपना सेडिमेंट डिपॉजिट कर रही हैं, डेल्टास बन रहे हैं। उसी के चलते आप देखोगे कि बहुत सारे नेचुरल पोर्ट्स हमारे वेस्टर्न कोस्ट में बनते हैं। जब टोपोलॉजी और आप कह सकते हो जो रॉक स्ट्रक्चर है वो बहुत टूटा हुआ है, बहुत कटा हुआ है, तो नेचुरल हार्बर्स, नेचुरल पोर्ट्स वहां बनते हैं। तो मुंबई पोर्ट हो गया, गोवा पोर्ट हो गया, ये सब हमारे वेस्टर्न कोस्ट में नजर आते हैं। हमारा वेस्टर्न कोस्ट बहुत ज्यादा डिटेक्टेड है, हाईली इंडेंटेड, उसकी वजह से आराम से शिप वगैरह की लोडिंग, अनलोडिंग, ठीक है ना, शिप को साइड से आके अपना मटेरियल को नीचे उतारने की फैसिलिटीज बहुत आराम से बन जाती है हमारे वेस्टर्न कोस्ट पे। उस प्रकार की सुविधा हमारे ईस्टर्न कोस्ट पे नहीं मिलती है। रीजन बीइंग ईस्टर्न कोस्ट चूंकि इमर्जिंग है, उतनी डेप्थ नहीं मिलेगी, लेकिन जैसे ही वेस्टर्न कोस्ट पे पहुंचोगे एकदम से बहुत सारी डेप्थ है। उसका एक रीजन हिस्ट्री में भी है कि हमारा एक लैंड मास टूट के बिल्कुल नीचे चला गया था जमीन के, तो वो भी एक रीजन है। और सबमर्ज्ड कोस्ट वाला, सॉरी हाँ, सबमर्ज्ड कोस्ट वाला तो यहाँ पे एग्जाम्पल है ही। तो ये जो High Rocky कोस्ट है, अब इसके बारे में बात करते हैं। गूगल अर्थ से आपको ये तो समझ में आ गया कि हमारा जो वेस्टर्न कोस्ट है वो हमारा सबमर्ज्ड है और जो हमारा ईस्टर्न कोस्ट है वो इमर्जिंग है, और इसीलिए हमारे वेस्टर्न कोस्ट पे नेचुरल पोर्ट्स और हार्बर्स बहुत बनते हैं। कांडला, मुंद्रा, गोवा, मुंबई, नावा शेवा, ये सब हमारे वेस्टर्न कोस्ट में मिलेंगे आपको। तो अब वापस आ जाते हैं High Rocky कोस्ट पे। High Rocky कोस्ट हमने देखा कि इस प्रकार से लंबी चट्टान खड़ी हुई होगी, काफी डिसेक्टेड होगी और नीचे यहाँ पे समुद्र होगा। ओके, तो ये होते हैं High Rocky कोस्ट। हमारा वेस्टर्न कोस्ट कुछ इस प्रकार का ही है। और हमारे वेस्टर्न घाट से जो नदियां निकलती हैं वो इस कोस्ट के ऊपर सीधे जाके नीचे गिर जाती हैं, जहां पे बहती भी हैं वो भी पूरी तरीके से हाई, वो कह सकते हैं ना कि हार्ड रॉक्स है, तो हार्ड रॉक्स के ऊपर ज्यादा इरोजन भी नहीं होता, तो यहाँ पे वैसे भी कोई डेल्टा फॉर्मेशन हमारे वेस्टर्न कोस्ट पे होता नहीं है। बहुत हाईली इंडेंटेड कोस्ट लाइन होती है इन High Rocky कोस्ट की। कुछ कुछ फिजॉर्ड्स जैसे होते हैं। फिजॉर्ड्स ग्लेशियल वैली आपको मैंने बताई थी ना कि समुंदर है, अंदर ग्लेशियर्स है और अंदर ग्लेशियर्स के छोटे छोटे माउंटेन्स के बीच में से समुंदर का पानी बहता हुआ जा रहा है, इसको फिजॉर्ड्स बोलते हैं। और इसी समुंदर के पानी के चलते जो माउंटेन वैलीज थी ग्लेशियर वाली, जिसके बीच में कटिंग कर रखी थी वाटर ने, तो वो वैलीज भी बहुत ज्यादा डिसेक्टेड थी, बहुत ज्यादा इंडेंटेड थी। कुछ इसी प्रकार से जो हमारे High Rocky कोस्ट होते हैं वो भी बहुत डिसेक्टेड होते हैं, बहुत इंडेंटेड होते हैं। नॉर्मल कर्व कोसेज में यहाँ पे डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स ना के बराबर दिखते हैं। हालांकि कुछ हद तक डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स दिखेंगे जब फाइनली बीच बनेगा, लेकिन इरोजनल लैंडफॉर्म्स हमारे High Rocky कोस्ट पे डोमिनेट करते हैं। एक बात याद रखिएगा, High Rocky कोस्ट पे इरोजनल लैंडफॉर्म्स डोमिनेट कर रहे हैं, बट ऐसा नहीं है कि डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स वहां कभी आएंगे ही नहीं, आएंगे। उसके आसपास भी आपको डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स नजर आएंगे। अभी नहीं समझ में आया वो आपको सब समझ में आ जाएगा। इरोजनल लैंडफॉर्म्स यानी कि चीज इरोड कर गई, एक जगह से उखड़ के दूसरी जगह चली गई, तो इस प्रोसेस को आपने बोला इरोजन। इरोजन की वजह से जो लैंडफॉर्म बना वो इरोजनल लैंडफॉर्म हो गया। एक चीज हो गई कि इरोड करके जो चीज कहीं दूसरी जगह जाके डिपॉजिट हुई, डिपॉजिट करने की वजह से जो लैंडफॉर्म बना वो डिपोजिशनल लैंडफॉर्म हो गया। ये बेसिक तो देखिए आपको पता ही है। अब देखिए क्या लिखा हुआ है, along high rocky coast waves break with great force against the land shaping the hillside into cliffs. With constant pounding by waves the cliffs recede leaving a wave cut platform in front of sea cliffs. Waves gradually minimize the irregularities along the shore. सबसे पहले समझिए कि ये Wave Cut प्लेटफॉर्म क्या, what is this wave cut platform. तो यहाँ पे आपका High Rocky कोस्ट था और बार-बार समुंदर की जो लहरें थी वहां पे ताड़-ताड़ करके मार रही थी, पाउंडिंग कर रही थी, ठीक है। उससे होगा ये कि अब वेव्स बिल्कुल ऊपर तक तो पहुंच नहीं रही हैं, ठीक है, High Rocky कोस्ट तो बहुत ऊपर, वेव्स ऊपर तक नहीं पहुंच रही हैं, लेकिन नीचे के हिस्से पे तो वेव्स अपना एक्शन कर रही हैं, तो नीचे के हिस्से के सबसे पहले उखाड़ेंगी वेव्स। तो आपको एक हॉलो प्रकार की ऐसी हाई रॉक्स खड़ी हुई नजर आएगी। अच्छा, ऐसा नहीं है कि ऊपर बिल्कुल स्मूथ होगा, स्मूथ नहीं होगा, वहां पे भी काफी कटाव होता है, विंड और अपना थोड़ा बहुत पानी एक्शन करता रहता है, लेकिन नीचे का ये जो बेस था ये उखड़ जाएगा। अब हॉलो ये ऊपर का स्ट्रक्चर नीचे के बेस के बिना खड़ा हुआ है, इसके चलते ये जो पोर्शन है ये आगे बढ़ता जाएगा और इसके चलते यहाँ पे एक जमीन रॉक की बनती जाएगी। क्यों? क्योंकि जब ये उखड़ रहा है तो इससे उखड़ के जो सेडिमेंट इधर आ रहा है वो यहाँ पे जमा हो रहा है, जैसे तैसे करके थोड़ा अंदर बह जा रहा है, थोड़ा जमा हो रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे Wave Cut टेरेसेस बन रहे हैं। तो ऑलरेडी एक Wave Cut टेरेस यहाँ पे बन रहा है। कुछ दिन बाद क्या होगा कि ये छेद इतना ज्यादा बड़ा हो जाएगा ना, ऐसे मान लीजिए ये रॉक इतना बड़ा हो जाएगा कि ऊपर का जो भार है इस चट्टान का ये झेला नहीं जाएगा, ये चट्टान टूट के नीचे गिर पड़ेगी। जो ऊपर क्लिफ बनी थी ये टूट के नीचे गिर पड़ेगी। इसको फिगर से देखते हैं। मान लीजिए फिगर दिख रहा है आपको, मान लीजिए पानी ने यहाँ पे इतना इरोजन किया कि ये जो पूरी चट्टानें यहाँ जहां पे मैं कर्सर दिखा रहा हूं ये उड़ गई, हट गई, अंदर तक हटती चली गई, लेकिन ऊपर वाली तो अपनी जगह पे अंदर तक हटती चली गई, तो ऊपर वाली चट्टान का वजन नीचे झेलने के लिए कोई होगा नहीं, तो ऊपर वाली चट्टान नीचे गिर जाएगी। अभी नीचे वाली चट्टान उखड़ के हट गई तो नीचे जो जमीन बनेगी ना वो होगा आपका Wave Cut टेरेस, क्योंकि वेव ने काटा, ये सेडिमेंट्स हटाया, वो वहां पे जमा हो गया, Wave Cut टेरेस बन गई। Wave Cut टेरेस पता है किस प्रकार की दिखती है शुरुआत में? कुछ ऐसी नजर आएंगी आपको ये Wave Cut टेरेसेस, देखिए। लेकिन अब यहां पे क्लिफ भी उड़ चुका है। क्लिफ क्या है कि पहले ऐसे काटा होगा, इसके ऊपर एक क्लिफ रही होगी, वो क्लिफ नीचे गिर पड़ी, ठीक है। यहां तक पहले पूरी रॉक की हाई रॉक की चट्टान होगी, धीरे धीरे पानी ने नीचे का उखाड़ा, नीचे का उखाड़ने चलते ऊपर वाले का वजन नहीं झेल पाए तो वो नीचे गिर पड़ी, और यहां पे आपको Wave Cut टेरेस बनती नजर आ रही है। ये देख लीजिए, ये भी एक प्रकार की Wave Cut टेरेस है, बिल्कुल चट्टानी मटेरियल है। तो पहले क्या है कि यहां तक जो जितने भी इलाके में आपको ये चट्टान दिख रही है, यहां तक होगा ये High Rocky माउंटेन जो इस तरफ खड़ा हुआ दिख रहा है आपको।
फिर नीचे से वेव्स ने एक्शन किया होगा, नीचे से उखाड़ दिया होगा। जब बेस उड़ गया होगा तो ऊपर की क्लिफ का वजन नहीं झेल पाया होगा, वो क्लिफ भी नीचे गिर गई होगी। और नीचे गिरने के बाद बेस कुछ ऐसा बना है जिसको आप बोलोगे Wave Cut terraces. तो बेसिकली ये Wave Cut terraces है, इरोजनल लैंडफॉर्म है, क्योंकि एक बड़ी High Rocky कोस्ट के नीचे के हिस्से को काट के पहले चट्टानें यहाँ जमा हुई और उसके बाद हुआ ये कि भाई वो क्लिफ का वजन नहीं झेल पाए, क्लिफ भी यहाँ पे गिर पड़ी। तो बहुत सारा मलबा यहाँ जमा हो गया और बहुत सारा मलबा बह के पीछे की तरफ समुद्र की तरफ चला गया। तो ये एक चीज आपको समझ में आई। तो ये Wave Cut प्लेटफॉर्म कैसे बना ये आपको समझ में आ गया। ओके, इसको कहीं कहीं भी Wave Cut terrace भी बोलते हैं। धीरे धीरे इरेगुलरिटीज मिनिमाइज होती जाती है। जैसे कि आपने देखा कि पहले High Rocky कोस्ट ऐसे खड़ा था, मैं थोड़ा इसको यहाँ पे इरेज कर दूं, चीजें आपको थोड़ा ज्यादा समझ में आएंगे। तो वापस करते हैं। देखिए ये मान लीजिए High Rocky कोस्ट ऐसे खड़ा हुआ था, ओके, नीचे से वेव्स ने एक्शन किया, इतना उखाड़ दिया, इतना उखाड़ा तो कुछ ऐसा खड़ा हुआ दिख रहा है आपको। फिर ये भी इसका वजन नहीं पड़ा, ये नीचे गिर पड़ा। अब आपकी चट्टान फिर से ऐसे नजर आने लगी, ठीक है। तो धीरे धीरे करके जो High Rocky कोस्ट यहां खड़ा था वो रिट्रीट करके यहां पहुंच गया, समुंदर आगे बढ़ गया थोड़ा सा, या समुंदर आगे नहीं बढ़ा तो नीचे Wave Cut terraces या Wave Cut आपके प्लेटफॉर्म बनते नजर आ रहे हैं। इसीलिए इसको सबमर्ज्ड कोस्ट बोला जा रहा है, रिट्रीटिंग कोस्ट बोला जा रहा है, क्योंकि कोस्ट पीछे की तरफ जा रहा है, ओके, आगे नहीं जा पा रहा समुंदर में। लेकिन जो इमर्जिंग कोस्ट होता है वो समुंदर के अंदर घुसता है, डेल्टा बना बना के जमीन समुंदर के अंदर बनती है, इसलिए उसको इमर्जिंग कोस्ट बोलते हैं। तो चलिए Wave Cut platform I hope आपको समझ में आ गया हो। फिर आप देखो क्या लिखा है आगे, the material which fall off and removed from the sea cliffs gradually break into smaller fragments and roll to roundness will get deposited in the offshore. After a considerable period of cliff development and retreat, when coastline turns somewhat smooth with the addition of some more materials to this deposit in the offshore, a wave built terrace would develop in the front of the wave cut terrace. अब आप बोलोगे ये क्या बवाल बोल गए सर, नहीं समझ में आया। इसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि कुछ इस प्रकार के स्ट्रक्चर आपको बनते नजर आएंगे, ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। ये वो High Rocky कोस्ट थी, इस High Rocky कोस्ट के समय आगे एक Wave Cut terrace बना था और इस Wave Cut terrace के नीचे एक वेव बिल्ट प्लेटफॉर्म बनेगा या फिर वेव बिल्ट टेरेस बनेगा। अब ये किस प्रकार का दिखेगा, एक फिगर देख लो, चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। ये देखो यहाँ पे फिगर, आपको यहाँ पे High Rocky माउंटेन दिख रहे हैं, ये High Rocky आपको एज दिख रही है, उसके बगल में ये उठे हुए जो स्ट्रक्चर्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं ना, छोटे छोटे से रॉकी, ये Wave Cut terraces थे। ऊपर से क्लिफ नीचे गिरी, वो क्लिफ का मलबा आगे गया, वो मलबा धीरे धीरे रगड़ रगड़ के वेव्स के एक्शंस की वजह से रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के वो बिल्कुल स्मूथ हो गया, सॉल्टी हो गया और यहाँ पे बीच के फॉर्म में वो डिपॉजिट हो गया। तो ये जो नीचे बीच नजर आ रहा है ना आपको, ये बन गया आपका वेव बिल्ट प्लेटफॉर्म।
कुछ इस फिगर में भी आपको इसका आइडिया लगेगा। यहाँ पे आपको फॉर्मर सी क्लिफ दिख रही है, यहाँ पे ऊपर एक टेरेस आपको दिख रहा है जहाँ पे कुछ एल्यूवियल और कोलोवियल डिपॉजिट्स हैं, मेरीन फॉसिल फ्यूल्स हैं, और इसके नीचे प्रेजेंट लेवल दिख रहा है आपको। तो समझिए यहाँ पे इस पर्टिकुलर फिगर में तो यहाँ दिख रहा है, यहाँ पे आपको नीचे सी लेवल दिख रहा है, एक लेवल आपको इधर नजर आ रहा है इस जगह पे, और एक लेवल आपको ऊपर नजर आ रहा है। तो टेरेस सी बनती नजर आ रही है। कुछ इस प्रकार का फिगर, सीढ़ी टाइप का फिगर आपको बनता नजर आ रहा है, कुछ इस प्रकार का। ये तो आपका पहाड़ हो गया, नीचे Wave Cut terrace हो गए और इधर वेव बिल्ट टेरेस हो गए। समझ गए ये तीन। अच्छा, वेव बिल्ट टेरेस में आप ये समझ सकते हैं कि थोड़े डिपोजिशनल वाले फीचर्स भी एक्टिवेट हो जाते हैं। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, लिखा क्या हुआ, after a considerable period of cliff development and retreatment, coast line turns somewhat smooth with the addition of some more material. अभी मटेरियल का एडिशन हो रहा है, डिपॉजिट हो रहा है ऑफशोर में, तो जब एडिशन हो रहा है तो डिपोजिशनल लैंडफॉर्म भी हो गया ना हल्का हल्का यहाँ पे। तो जो वेव बिल्ट प्लेटफॉर्म बना उसमें थोड़ा थोड़ा डिपोजिशन वाला एलिमेंट भी आ गया। और इसके पैरेलली आप देखोगे कि बहुत सा इरोजन और भी हो रहा है। एक होता है आपका लॉन्ग शोर करंट। अब यहाँ पे एनसीईआरटी में प्रॉब्लम ये है ना कि कुछ इरेटिक फॉर्म में ऐसे ऐसे टर्म्स ये लोग अंदर घुसेड़ देते हैं जिसको समझाते नहीं है। एनसीईआरटी की भी गलती नहीं है। अभी लॉन्ग, अब इस पूरे टॉपिक की कंटिन्यूटी को लॉन्ग शोर करंट समझाने के लिए वो रोक नहीं सकते। अब ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप लॉन्ग शोर करंट समझो, और अगर आपने लॉन्ग शोर करंट्स को यहाँ पे नहीं समझा, मतलब आपने एनसीईआरटी ठीक तरीके से नहीं पढ़ी। तो लॉन्ग शोर करंट क्या होता है, आप इस फिगर को देखो, यहाँ पे आपको ये कोस्ट नजर आ रहा है और इधर आपको लॉन्ग शोर करंट बहता हुआ नजर आ रहा है। मतलब कोस्ट के पैरेलल बह रहा होता है लॉन्ग शोर करंट। मतलब कि अगर ये कोस्ट है तो इसी के पैरेलल आपका लॉन्ग शोर करंट बह रहा होगा। अब लॉन्ग शोर करंट इसके पैरेलल बह रहा होगा। करंट और वेव के बीच में मैं फर्क ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं, I hope आपको याद है, मैंने इस वीडियो को शुरुआत में समझाया था। अब ये High Rocky कोस्ट है मान लीजिए, यहां पे क्लिफ टूट टूट के गिर रही है, उसके सेडिमेंट समुंदर में जा रहे हैं। सेडिमेंट्स जब समुंदर में जा रहे हैं वहां पे पानी का मूवमेंट हो रहा है in the form of long shore current. ये पानी इन सेडिमेंट्स को लेके एक जगह से दूसरी जगह लेके जाएगा। कहीं ना कहीं ऐसा कोई डिपोजिशनल फीचर बनेगा जिसकी वजह से ये जो लॉन्ग शोर करंट्स हैं, इन्होंने जो भी सेडिमेंट्स या डेब्री उठाई है, इरोड हुई, उसको ये ले जाके कहीं ना कहीं पे डिपॉजिट करेंगे, सबमिट करेंगे। अब देखिए यही लिखा हुआ है यहाँ पे, As erosion along the coast takes place, a good supply material becomes available to longshore currents. Coast के बगल में लॉन्ग शोर करंट्स बह रहे हैं और चूंकि ये High Rocky कोस्ट से सेडिमेंट्स टूट टूट के समुंदर में जा रहे हैं, तो ये सेडिमेंट्स मिल जाते हैं लॉन्ग शोर करंट्स को, और ये लॉन्ग शोर करंट्स उन सेडिमेंट्स को बाहर ले जाके कहीं और जाके डिपॉजिट करते हैं अलोंग the शोर। और ये जो डिपॉजिट होता है ये होता है Bars.
जब तक ये डिपॉजिट समुंदर की सरफेस के नीचे है तब तक वो Bars है, और जैसे ये डिपॉजिट समुंदर की सरफेस के ऊपर आ गया तो ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है आपका Barrier bar. ये Barrier bar क्या होते हैं, देखा ये फिगर, क्या दिख रहा है ये? This is basically barrier bar. कभी दोस्तों अगर आप प्लेन में बैठे हो तो प्लेन में आपको कभी-कभी सबमर्ज्ड ये Bars भी नजर आ जाते हैं। जब आप प्लेन में बैठे हो, जरूरी नहीं है कि इस प्रकार के जो फीचर्स हैं वो आपको पानी की सरफेस के ऊपर नजर आए, ये पानी की सरफेस के नीचे भी नजर आते हैं। तो पानी की सरफेस के ऊपर नजर आ रहे हैं तो ये Barrier bar है, अगर पानी की सरफेस के नीचे नजर आ रहे हैं तो वो बार है। अगर आपने किसी भी कोस्टल इलाके से कोई फ्लाइट पकड़ी है, फ्लाइट पकड़ने के बाद होता है ना कि एकदम समुंदर के ऊपर चली जाती है, किसी इंटरनेशनल फ्लाइट में बैठी तो एकदम समुंदर के ऊपर चली जाती है, तो बहुत पास से आपको ओशन नजर आता है। बहुत ऊंचाई पे चले जाएंगे तो उतना क्लियर नहीं दिखेगा। जैसे मुंबई में काफी ऊंचाई पे चले जाते हैं, जब तक हम लोग समुंदर के ऊपर जाते हैं तो उतना क्लियरली चीजें नहीं दिखती हैं। बट कभी अगर आप फुकेत से फ्लाइट पकड़ो और ऊपर जाओ या फिर फुकेत में लैंड करो तो आपको बिल्कुल समुंदर से जैसे अंदर की तरफ घुसोगे तो समुंदर के ऊपर आपको इस प्रकार के बहुत से Bars दिखेंगे। जब चीज बाहर आ रखी है तो वो बैरियर रीफ है। जब यही पानी, ये जब ये जो लैंड है ये आपका नीचे है समुंदर के तो आपको बार नजर आएगा। अच्छा, खास बात ये है कि इनका व्यू आपको तब नजर आएगा जब आप हवा में हो, तो बेस्ट व्यू उसका एयरप्लेन से दिखता है। तो जब भी कभी फ्लाइट में बैठना और बिल्कुल किसी कोस्टल इलाके से उड़ रहे हो तो खिड़की से नीचे की तरफ ध्यान देते रहना, आपको Bars दिख जाएंगे। मुझे तो बहुत बार ये Bars दिखे, बट मुझे पता नहीं था कि इस प्रकार से कभी वीडियो एक्सप्लेन करूंगा तो फोटो खींच लेता, नहीं तो आपके लिए ठीक है। तो Bars सबमर्ज फीचर होते हैं और जब ये ऊपर आ जाते हैं पानी के तो बन जाते हैं Barrier bar. ओके, अब जब जब ये Barrier bar किसी बे के हेडलैंड पे चिपक जाएंगे तब ये बन जाएंगे स्पिट। और कभी-कभी ये स्पिट क्या होती है, ओवरऑल किसी बे को बंद कर देती है, तो वो बन जाते हैं लगून, और लगून धीरे-धीरे सेडिमेंट से भर के बन जाते हैं कोस्टल प्लेन। बहुत ही आसान सी चीज है, इसको मैं अभी आपको एक फिगर के रास्ते ही समझाऊंगा। Figures are the best thing. अब आपको यहाँ पे नजर आ रहा है अंदर एक बे है, एक बे है, बे एक ऐसी वाटर बॉडी जो कि तीन तरफ से लैंड से घिरा हुआ, इधर से भी लैंड से घिरा, इधर भी लैंड से घिरा, इधर से भी लैंड से घिरा है। अब यहाँ पे आपको ये जमीन दिख रही है, ये जमीन दिख रही है। अगर उस प्रकार की बैरियर रीफ यहाँ पे चिपक जाए आके, यहाँ पे चिपक जाए आके, तो वो क्या बन जाएगी, वो स्पिट बन जाएगी। और वो स्पिट अगर बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के ऐसे चिपक गई तो ये पूरा का पूरा बे बंद हो जाएगा, और फिर ये क्या कहलाएगा, फिर ये कहलाएगा लगून। यहां पे देखिए, ये आपको जो नजर आ रहा है ना ऑफशोर सैंड बार, बेसिकली ये बैरियर रीफ है। ओके, अब हुआ ये कि फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि ये एक बे है, इस बे में यहां से एक ऐसा Barrier bar निकला, तो उस Barrier bar को आप स्पिट बोलोगे। यहां पे भी आपको एक ऐसा स्पिट नजर आ रही है, स्पिट जाके अगर इधर जुड़ जाएगा तो ये वाटर बॉडी बंद हो जाएगी, तो लगून कहलाएगी। ठीक है, बैक वाटर्स ऑफ केरला और इंडिया में बहुत जगहों पे चिल्का लेक लगून है। ठीक है, तो इस प्रकार के आपको फीचर्स बहुत सी जगहों पे मिल जाएंगे। चलिए चिल्का लेक मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ पे मैं उड़ीसा के नक्शे को जूम इन कर रहा हूं, जूम इन किया, जूम इन किया, जूम इन किया, यहाँ पे आपको चिल्का लेक नजर आ रही है। कितनी बड़ी है ये चिल्का लेक। अब पहले जो ये चिल्का लेक थी वो पानी से कनेक्टेड होगी, फिर वाटर बॉडी इसके आगे आ गई और उसने चीजों को कवर कर दिया। अब अंदर सिर्फ ये चिल्का लेक बची हुई है। समझ गया बात को? तो इस प्रकार से बनते हैं ये Lagoons. तो लगून का फॉर्मेशन कुछ इस प्रकार से होता है। यहाँ पे आपको फिर से मैं एक फिगर के थ्रू मैं बना के भी आपको समझा देता हूँ, थोड़ी और क्लैरिटी आ जाएगी। तो ये आपका कोस्ट था, यहाँ पे अंदर एक ऐसी बे थी, वाटर बॉडी थी, तीन तरफ पानी से घिरी हुई थी, बे थी। अब वैसे तो लॉन्ग शोर करंट जब इस प्रकार से आपका डिपोजिशन कर रहा था पानी के नीचे तो वो बाहर था, बाहर आ गया तो बैरियर वो बन गया, रीफ बन गया, सॉरी Barrier bar बन गया। अब ये Barrier bar जब इस एंड पे या इस एंड पे चिपक जाए तब ये बन जाता है स्पिट। कभी-कभी ये स्पिट दूसरे कोने से जाके लड़ जाती है और ये जो वाटर बॉडी होती है इनक्लोज हो जाती है, तब ये वाटर बॉडी कहलाती है Lagoons. अच्छा, खास बात ये है कि ये जो Lagoons होते हैं ना, ये बहुत अलग-अलग फॉर्म में बनते नजर आते हैं इंडिया में। जैसे केरला में आपको बहुत सी जगहों पे ऐसे Lagoons दिखेंगे जो एक छोटे नैरो इनलेट से समुंदर के साथ भी कनेक्टेड होंगे और पीछे से उसमें किसी नदी का पानी भी गिर रहा होगा। तो उसके चलते यहाँ पे लगून के अंदर जो पानी बनेगा that will be a mixture of fresh water and saline water. समझ गए? तो एक अलग ही प्रकार का brackish plus fresh, brackish water ecosystem, मतलब salt water plus fresh water को मिला दो तो ब्रैकिश वाटर इकोसिस्टम बनता है। चिल्का लेक भी कुछ इसी प्रकार का ब्रैकिश वाटर इकोसिस्टम है, ठीक है भाई। और जब इस ब्रैकिश वाटर में धीरे धीरे सेडिमेंट्स घुसते रहते हैं, घुसते रहते हैं, घुसते रहते हैं, तो क्या है, देखो पानी लिमिटेड है। अब देखिए कुछ Lagoons ऐसे बनते हैं जिसमें लगातार नदी का पानी या सी का एक्सेस नहीं है। जैसे कि चिल्का लेक में मान लीजिए हल्का फुल्का सी का एक्सेस मिल गया। बहुत से ऐसे Lagoons बनते हैं जिसमें सी का कोई भी एक्सेस नहीं है, तो उनके अंदर लगातार फ्लो सी वाटर का या रिवर वाटर का नहीं जा रहा है, तो पानी का फ्लो उनके अंदर जा नहीं रहा है और लगातार सिल्ट का डिपॉजिशन उनके अंदर हो रहा है। तो उसके चलते क्या होगा कि वो जो पानी होगा लगून का वो धीरे धीरे दलदली होता जाएगा, अंग्रेजी में बोला है तो स्वैम्पी होता जाएगा, और एक समय बाद वो अपने आप को कोस्टल प्लेन में बदल लेगा। ये देखिए कोस्टल प्लेन का फिगर है, पानी अभी भी आपको यहाँ पे नजर आ रहा है, लेकिन धीरे धीरे इसके अंदर सिल्ट का डिपॉजिशन हो रहा है और लैंड इमर्ज होने लगेगा। एक समय के बाद ऐसा होगा कि पूरा का पूरा लैंड ही हो जाएगा, पानी बचेगा नहीं, तो कोस्टल प्लेन बन जाएगा अपने आप को। चाइना जैसी कंट्रीज आपने अक्सर कर सुना होगा कि वो कोलंबो पोर्ट सिटी उन्होंने बनाया, बहुत सारा पान इलाके में पानी था, उस पानी की जगह उन्होंने मिट्टी को डिपॉजिट कर करके कर करके वहां पे जमीन बना दी। तो वो जमीन कैसे बनाई जाती है? पानी के अंदर आप जमीन कैसे बनाओगे? उसके अंदर इतना सिल्ट ला के डाल दो कि पानी की जो डेप्थ है वो खत्म हो जाए, सिल्टी सिल्ट आ जाए और ऊपर जमीन आ जाए, फिर जमीन के ऊपर आप कंस्ट्रक्शन कर दो तो कोस्टल सिटी बन गई। कोलंबो कोस्टल सिटी बनाई है ना, पोर्ट सिटी बनाई चाइना ने, कैसे बनाई है? ऐसे ही तो बनाई है। तो इस प्रकार से बहुत सारा कंस्ट्रक्शन मैन मेड तरीके से भी होता है।
तो यहाँ पे हमने हॉकी, High Rocky coast के बारे में बात की और हमारे देश में एग्जाम्पल देखा कहाँ पे, हमारा वेस्टर्न कोस्ट। अब लो sedimentary coast के बारे में बात कर सकते हैं। बहुत सारी चीजें मैं आपको एक ही वीडियो में बता रहा हूँ, रीजन बीइंग कि तेजी से चीजें खत्म करनी है तो एक वीडियो में बहुत सारे टॉपिक्स में एक्सप्लेन कर रहा हूँ। वैसे तो और डिटेल में जाता तो अब तक जितना मैंने आपको एक्सप्लेन किया उसकी तीन अलग अलग बीस-बीस मिनट की वीडियो में बना सकता था, लेकिन मेरे दिमाग में भी प्रेशर है कि जल्दी खत्म करना है, आपको सिलेबस तीन महीने बचे हैं प्रीलिम्स में। चलिए अब लो sedimentary coast के बारे में बात करते हैं। Along low sedimentary coast, the rivers appear to extend their length by building coastal plains and delta. आपको पता है ये हमारा भारत देश, यहाँ पे बहुत सी नदियाँ जैसे गोदावरी, गंगा यहाँ पे आके सुंदरबन डेल्टा बनाती हैं, बड़ा सा डेल्टा बनता है। सिल्ट का डिपोजिशन होता ही जाता है, बल्ब शेप में आपका डेल्टा बनता ही चला जा जाता है। तो क्या हो रहा है कि भाई ईस्टर्न कोस्ट पे वैसे भी जो समुद्र की डेप्थ है वो एकदम से तेजी से नहीं बढ़ रही, ग्रेजुअली बढ़ रही है। तो उसके चलते डेल्टा वहां की जमीन को भरता जा रहा, भरता जा रहा, जमीन कहीं ना कहीं इमर्ज कर रही है। ओके, और यहाँ पे जो कोस्ट लाइन है स्मूथ है। हमारे ईस्टर्न कोस्ट पे मैंने आपको दिखाया कि इस कोस्ट लाइन नॉर्मल कर स्मूथ है। यहाँ पे भी आपके Lagoons बनेंगे और टाइडल क्रीक्स बनेंगे। लगून क्या होते हैं, जैसे कि चिल्का लेक लगून मैंने आपको दिखाया। लगून तो देखिए एक वाटर बॉडी किसी भी वजह से इनक्लोज हो जाए तो वो लगून है, समझ गए। अगर एक वाटर बॉडी किसी भी वजह से इनक्लोज हो जाती है तो वो लगून है। तो लगून हमारे देश में आपको वेस्ट कोस्ट पे भी देख सकते हैं, ईस्ट कोस्ट पे भी देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि High Rocky कोस्ट है तो वहां पे लगून नहीं बनेंगे, वहां पे भी लगून बनेंगे। और ऐसा नहीं कि इमर्जिंग कोस्ट है तो वहां पे लगून नहीं बनेंगे, लगून हर जगह बन सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक फिगर दिखा देता हूं आपको। अगर आप इस पर्टिकुलर फिगर को देखो तो यहाँ पे आपको High Rocky कोस्ट दिख रहा है, तो High Rocky कोस्ट में आपको लगून बनता नजर आ रहा है, और वहीं पे चिल्का लेक आपका इमर्जिंग कोस्ट पे बना है। तो भाई High Rocky कोस्ट और इमर्जिंग कोस्ट दोनों पे ही आपके ये Lagoons बनते हैं। टाइडल क्रीक्स का क्या कंसेप्ट है? टाइडल क्रीक्स में कभी-कभी ऐसा होता है कि टाइड के फोर्स के चलते जो समुद्र का पानी है ना वो जमीन के अंदर घुस आता है, तो जमीन को डिसेक्ट करता हुआ पानी थोड़ा अंदर की तरफ चला जाता है, उसको टाइडल क्रीक्स बोला गया है। कभी बहुत अलग से डिटेल में मैं आपको टाइडल क्रीक समझाऊंगा, आगे आएंगे अभी ये। ओके, तो भाई Lagoons और टाइडल क्रीक्स ये दो ऐसे फीचर्स हैं जो कहीं ना कहीं एक इमर्जिंग कोस्ट की कंटिन्यूटी को तोड़ते हैं, स्मूथनेस को तोड़ते हैं। वैसे एक इमर्जिंग कोस्ट ज्यादातर आपको स्मूथ ही नजर आएगा, मार्शी नजर आएगा, स्वैम्पी नजर आएगा। क्योंकि भाई देखिए पानी की डेप्थ ज्यादा है नहीं, सेडिमेंट वहां पे भर के जल्दी ही पानी की डेप्थ को पूरा कर देंगे और ओवरऑल दलदली पानी आपको नजर आता है। डेल्टाज में स्वैम्पी इलाके आपको नजर आते हैं, डिपोजिशनल फीचर्स यहाँ पे डोमिनेट कर रहे होते हैं। यहाँ पे भी Bars, Barrier bars, Spits और लगून बनते हैं। Bars, Barrier bars, spit और लगून कैसे बनते हैं, वही प्रोसेस है जो कि आपका वेस्ट कोस्ट पे था, रॉकी कोस्ट पे था, वही प्रोसेस यहाँ पे। तो lagoon, bar, barrier bar, spits ये हर जगह बनते हैं, आपकी इमर्जिंग कोस्ट पे बनते हैं और ये आपके सबमर्ज्ड कोस्ट पे भी बनते हुए आपको नजर आएंगे।
ठीक है भाई, ये जो Lagoons है धीरे धीरे स्वैम्पी में, में बदल सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया कि लगून चारों तरफ से इनक्लोज हो गया, उसके अंदर पानी का इनफ्लो नहीं आ रहा, सिल्ट डिपॉजिट होता जा रहा, तो धीरे धीरे दलदली होता जाएगा और अपने आप को एक कोस्टल प्लेन में कन्वर्ट कर लेगा। कोस्टल प्लेन का अभी मैंने फिगर आपको दिखाया था, वो तो खैर उसमें पानी भी था और सिल्ट जमा होते जाएंगे तो आपको सिर्फ जमीन ही जमीन यहाँ पे दिखती रहेगी। स्टॉर्म और सुनामी वेव्स एक ऐसी चीज है जो कि इन डिपोजिशनल लैंडफॉर्म को बहुत बुरी तरीके से इरोड कर सकती हैं, हटा, हटा सकती हैं। हालांकि जब सुनामीज आती हैं या स्टॉर्म वेव्स आती हैं तो जो फर्स्ट जो आप कह सकते हो मोड ऑफ रिपेलेशन होता है वो मैंग्रोव्स होते हैं। मैंग्रोव्स भी आपको कहीं ना कहीं इमर्जिंग कोस्ट पे ही नजर आएंगे। मुम-, ये आपका मुंबई में भी वैसे जरूरी नहीं कि आपको हमेशा इमर्जिंग कोस्ट पे, मतलब High Rocky कोस्ट पे आपको ज्यादातर ये स्वैम्प्स नहीं मिलेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं जहां पे ओवरऑल लैंड की जो हाइट है वो समुंदर के लेवल जितनी है, वहां पे कहीं ना कहीं आपको बहुत सारे मैंग्रोव्स मिल जाएंगे। अगर आप कभी अंडमान निकोबार घूमने गए तो वहां पे बहुत से मैंग्रोव्स आपको दिखते हैं। बहरहाल मैं बता रहा हूँ कि स्टॉर्म और सुनामी वेव्स बहुत तेजी से हमारे जो डिपोजिशनल फीचर्स होते हैं या फिर इरोजनल फीचर्स होते हैं कोस्टल लैंडफॉर्म्स में, उनको बहुत तेजी से बदलने की हिम्मत रखते हैं। ये जो वेस्ट कोस्ट है ये रिट्रीटिंग कोस्ट है और हमारा ईस्ट कोस्ट के जो फीचर्स हैं ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई हो। इरोजनल लैंडफॉर्म्स को अगली बार में पढ़ेंगे। Thank you for watching friends. I hope मेरे एफर्ट्स आपको अच्छे लग रहे हो। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you for watching. Have a great day. Good bye.